हेलो एबरीबड़ी मैं हूँ आपकी चमेली विस्वा स्वागत है आपको मेरा चाली में आज मैं आपको बहुत ही टेश्टी जामुन दिखाऊ ली आप देखोगी तो देखते के साथ ही आपको मुँमे पानी आजाएगा जामुन का पीड है हमारे घर में इस मौसम में जानत है और कितना टेश्टी लगता है खाने में क्या क्यों देखोगी तो अपका मुमें पानी आजाएगा अदम लगेगा कि बस लूर खा यह आप देख रहे हो यह हमारे घर के बगान के जामुन है तुम एकदम बड़े-बड़े इतने रसीले देखो मैं इसका यह कर रही हूं इतना यमी है कि मत पूछो चलो मैं आपको दिखाती हूँ हमारे घर का बगान और जामुन का पेड़ यह हमारा बगान का रास्ता है अभी मैं आपको ले चलती हूँ जामुन के पेड़ के पास यह फूल का पेड़ है पुजा करती हूँ से यह बेली है बहुत ही अच्छा खुसबू आता है बारिश होने पर यह हमारे बगान में आम का पेड़ लगा हुआ है बेल पत्तर का है अभी तो बेल बहुत अच्छा आता है गर्मिक मौसम में बेल खाने से पेड़ भी ठीक राता है यह हमारे घहर को बागान का आम है पके हुए आम घर के एकडम रसी ले तो मैं कहां थी जामून का पेड़ आप दिखाना है बहुत सारे पेड़ हमारे बागान में लगे हुए हैं सीशम का है आप देख सकते हैं कितने बड़े बड़े पेड़ है आप देख रहे हैं हमारे बागान कितने खुशुरत है अब पीछे देख रहे हुए कितने सारे पेड़ है सारा चार का सारा हमारे बड़े जेड़जी देख बाल करते हैं यह आगया जामून का प्याओ अब देख रहे हुँए अभी भी कितना सारा जामून लगा हुआ है आपको मैं close करके भी खा सकती हूँ पर दिखियेगा नहीं इसमें बाहर से बच्चे लगाते हैं और धेर सरा जामुन तोड़ते हैं और हमें भी देते हैं क्यूंकि हम तो इस पर चड़के तोड़ नहीं सकते वो लोग छोटे-छोटे होते हैं पूरा उपर तक चड़ जाते ह क्यारों झाल धेर सरा जामुन तोड़के अपने घर भी ले जाते हैं और हम लोग को भी देते हैं पुस तो देखिए नीचे भी जीरा होगा इतना मीठा-मीठा जामुन है न बहुत ही मीठा अ मिठा अब देक सकते है है बहुत सारे बिखरे पढ़े हैं बहुत ही टेस्टी हैं, बहुत ही टेस्टी है, शुरू में तो बहुत कम खीलते थे, बहुत ही कम आते थे, अब तो इतना जगह लग गया है, कि हाँ से बहुत हमारे घर से जामुन लेगाते हैं, देख रहे हो ना? दोस्तों, अगर आपको हमारे वीडियो अच्छा लग रहा हो, तो प्लीज लाइक कीजिएगा, सेर कीजिएगा, और कमेंड भी कीजिएगा, और फिर हमारा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूलिएगा, गर्मियों का मौसम में, बगान में घुमने में कुछ अलगी मज़ा है, तो आप लोग बताइए कि हमारा जामुन का पेड़ और जामुन कैसा लगा, कमेंट करना न भूलिएगा, प्लीज कमेंट तभी कीजिएगा,